आप पॉलिटिक्स में कैसे आए?
पॉलिटिक्स में आने का ऐसा कोई प्लान नहीं था।
हम्म।
बचपन से जब से मैं सात आठ वर्ष का था तब से मेरे मन में हमेशा ये था कि सामाजिक क्षेत्र में और सार्वजनिक क्षेत्र में कुछ ना कुछ करना है, क्योंकि मैं स्कूल में किताबें पढ़ता था तो उससे काफ़ी प्रभावित था।
हम्म। टॉपर रहे हैं आप।
टॉपर रहा हूँ वो तो ठीक है, अब एजुकेशन सिस्टम में टॉपर होना ही सब कुछ नहीं होता है।
<laughs> हम्म।
तो मुझे लगता है कि एथिक्स और वैल्यूज़ में टॉपर होना ज़्यादा ज़रूरी है। शुरुआती दिनों में आप लोग को तो पता होगा कि मैं एनएसयूआई से जुड़ा हुआ था।
हम्म।
ये Congress की स्टूडेंट्स विंग है।
ये 2007-8 की बात है।
हाँ, उससे भी पहले की बात। तो उसमें कुछ ना कुछ करना, स्टूडेंट्स के विषयों को उठाना, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में कुछ इश्यूज़ को उठाना, अवेयरनेस क्रिएट करना।
हम्म। हम्म।
और फिर मैंने एक प्लान किया कि मैं दिल्ली आऊँगा और दिल्ली में काम करना शुरू करूँगा। तो वहाँ से शुरुआत हुई। Congress ऑफिस जाता था, वहाँ पे हेडक्वार्टर में काम करता था।
हम्म।
तो तीन चार महीने में एक बार दिल्ली आके ये काम करता था। तब से ये सिलसिला शुरू हुआ, इस प्रकार से शुरुआत की।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद धीरे धीरे करके महाराष्ट्र Congress में काम किया, फिर राष्ट्रीय स्तर पर काम करना शुरू किया और फिर उसके बाद कुछ मतभेद हुए, उसकी वजह से मैंने पार्टी छोड़ी।
हम्म। मतभेद क्या थे?
मतभेद देखिए हमेशा से ऐसा था कि देखिए मेरा
क्योंकि किसी एक पार्टी के लिए आपने जिस तरीके से मेहनत किया, आप बता रहे हैं कि चार महीने पाँच महीने आप अपनी पॉकेट मनी जोड़कर फिर आप यहाँ आते थे, तो जाहिर सी चीज़ है कि एक लॉन्ग टर्म प्लान होगा, एक विश्वास होगा उस पार्टी के भीतर, और वहाँ से यहाँ तक आने के बाद जब सब चीज़ बेहतर होता हुआ दिख रहा था, तब आपने पार्टी छोड़ दी।
हम्म। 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 हाँ। देखिए ऐसा है कि लगभग 2004 के बाद राहुल गांधी राजनीति में आए सक्रिय रूप से, और उन्होंने हम सबको कहा कि देखिए हमारी पार्टी में बहुत सारी चीज़ें गलत चल रही है, परिवारवाद है, अगर आप किसी परिवार के हो या पैसा है तभी आपको मौका मिलता है, ये सारी चीज़ें मैं चेंज करूँगा।
हम्म। हम्म।
इसको हमने सीरियसली भी लिया क्योंकि किसी भी व्यक्ति को कुछ समय देना चाहिए। एक Congress पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है, इसमें चेंजेस लाना भी है तो उसको बहुत एक लंबा प्रोसेस लगता है।
हम्म।
तो हमने ये भरोसा किया कि जो बातें वो कह रहे हैं वो सच कह रहे हैं।
हम्म।
पर तीन चार पाँच साल निकलने के बाद भी जब इसमें कोई चेंजेस नहीं हुए और बार-बार हम पार्टी में रह के भी उनको कहते थे, मैंने तो राहुल गांधी को और प्रियंका वाड्रा को उनके सामने कहा था कि यदि आपको इस पार्टी की ग्रोथ को देखना है तो कई सारी चीज़ें जिसमें इलेक्शंस करना, जिसमें कि नॉन पारिवारिक बैकग्राउंड से जो लोग हैं उनको उनका सही स्थान देना और मेरिट के आधार पर लोगों को काम करने का मौका मिलना, ये तीन चीज़ें मैंने उनको उनके चेहरे के सामने भी कही थी।
हम्म। हम्म।
उसका खामियाजा भी हमें भुगतना पड़ता था क्योंकि साइडलाइन कर देते थे। एक चार पाँच छः साल जब हमने इन्वेस्ट किया और देखा कि जो राहुल गांधी कहते हैं और जो राहुल गांधी करते हैं उसमें बड़ा अंतर है, कोई चेंज नहीं हुआ, उल्टा और फैमिली ओरिएंटेड सिस्टम बन गया।
हम्म।
अब दम घुटने लगा तो उसके बाद आपको तय करना था कि क्या आपको एक देश के लिए सेवा देनी है राजनीतिक पार्टी के माध्यम से या केवल एक परिवार के चप्पल और जूते उठाने। मैं राहुल गांधी और सोनिया गांधी के चप्पल जूते उठाने नहीं गया था राजनीति में।
हम्म।
हाँ, महात्मा गांधी जी से प्रभावित हूँ, लोकमान्य टिळक से प्रभावित हूँ, पर इसका मतलब ये नहीं कि केवल Congress party ही उस।